foodie parivaar में आपका स्वागत है। गर्मियों में तरबूज खाने का मज़ा ही अलग है, लेकिन तरबूज खाने के बाद हम उसके छिलके हमेशा कचरा समझकर फेंक देते हैं, लेकिन यही छिलके पौष्टिकता से भरे हैं। इनमें बड़ी मात्रा में fiber, antioxidants और citrulline जैसे पदार्थ हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आज इन्हीं तरबूज के छिलके या watermelon rind से हम बनाएंगे स्वादिष्ट चीले। सबसे पहले तरबूज के छिलके को छोटे टुकड़ों में काटकर आप उसका सफ़ेद हिस्सा निकाल लें। अब इनके छोटे पीसेस काट लें। इन पीसेस को हम मिक्सर में डालकर इनका पेस्ट बना देंगे। अगर आपको इन छिलकों की और रेसिपीज़ जाननी है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। तरबूज के छिलके के अलावा cheela बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप besan, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून garammasala, नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई टीस्पून जीरा और चुटकी भर haldipowder. चीले का गोल बनाने के लिए हम एक बोल में एक कप छिलकों का पेस्ट लेंगे। इसमें आप डालेंगे besan, mirchipowder, haldipowder, namak, garammasala और जीरा। अब पानी के साथ इसका गोल बना दे। ये बैटर ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। एक गरम तवे पर थोड़ा सा गोल डालकर फैला दे। जब ऐसे बबल्स आ जाए तो थोड़ा सा तेल डाल दे और पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से पका ले। अपनी मनपसंद सब्ज़ी, दही या सॉस के साथ चीलों के मज़े लीजिए।